तुमसे पहले तुम्हारा चर्खा च्छतीस गड़ पहुँच चुका था बापू तुम्हारे कंडिल आने की खबर नहीं किसानों को जीत दिला दी दुर्ग में रखा तुम्हारा वो चर्खा आज सिर्फ सूत ही नहीं स्वपन भी बुनता है जन्मानस के सामोहिक विकास का मोहन्दास बाकलिवाल स्कूल के कुछ बच्चों को तुमने जो फूलों का हार पहनाया था वो फूल अब भी ताजा है और चतीस गड़ के हर बच्चे में संभावनाओं के साथ महक रहे हैं मोती बाक का वो खादी मिला जगार बनकर चतीस गड़ को हर साल रोशन करता है कैसे भूल सकते हैं बापो अचुत्त धार यात्रा में तुम्हारा आना गंजडबरी का सतनामी आश्रम जैतु सावमट की वह धरती आज भी तुम्हारी करुणा का संचार करती है चतीस गड़ कब नहीं था धन्य तुम्हारे आने से मौदहा पारा के सफाई कर्मचारी हो राजकुमार कॉलेज के विद्यार थी या तुमको देखकर खुद में ताकत महसूस करती घरेलू महिलाएं बापु तो तुम सभी के थे राजिम, धमतरी और बिलासपुर की सडकें भले ही नहीं हो पर उन पकडंडियों पर तुम्हारे पद्चिन्हों को कौन भूल सकता है बैतलपुर के जिस कुष्ट आश्रम में तुम मरीजों से मिले वो अब कुष्ट अस्पताल है और हाँ, चुनोतियों के कई दौर आए और आएंगे पर सत्य, समरस्ता और सामप्रदाइक सत्भाव के लिए तेरी मशाल की रोश्णी के सहारे हम आगे बढ़ते जाएंगे बापु, तुम्हारे करुना के सूत्र को पकड़कर 36 गड़ सरकार ने कई योजनाये बनाई है ग्राम सुराज के लक्ष को साधने के लिए सुराजी गाउं योजना शुरू की है राश्विता महात्मा गांधी को याद करने, नमन करने श्रद्दस मन अर्पित करने से हमारा काम खत्म नहीं होता बलकि यहां से हमारा काम सुरू होता है कुपोशन के खिलाप निनायक जंग का एलान किया है जो गांधी बादी सत्य ग्रह पर चलेगा सबको अच्छी सहत के लिए बापों ने बहुत प्रयोग कियो थे इसलिए सारोभम सास्त सेवा हमारी प्रात्म उत्ता है मुख्यमंत्री हार्ट बजार, क्लीनिक योजना मुख्यमंत्री सहरी, सलम स्वास्ती योजना के माध्यम से हम अंतिम व्यक्तित पहुँचेगे बापों की करणा को हमने सरकार का मूल मंत्र बनाया है आईए हम सब मिलकर उनकी करणा का संचार करे बापों के सपनों का नवा चत्थिस गड़ गड़े